गुड मॉर्निंग फ्रेंड, कैसे हो आप सब? उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। तो ये सुबह का टाइम है, सुबह का टाइम मैं बोलूँ तो छः बजे का टाइम हो रहा है और बेटी स्कूल जा चुकी है। उसके लिए मैंने बनाया था सैंडविच। टिफ़िन में आज मैंने उसको टिफ़िन में सैंडविच दिया। फिर उसके बाद वो उसको स्कूल भेजने के बाद मैं आ गई हूँ फिर से किचन में। अब बनाने जा रही हूँ खाना खाना की तैयारी करूँगी। और इधर इंडक्शन पे ना एक साइड में दूध रख दूँगी गर्म होने के लिए। और बाबू घर में ही है, आज सैटरडे है तो वो स्कूल नहीं गया। आ, पापा इसके बोले कि जाने दो बाबू को आज स्कूल नहीं भेजो, तो वो नहीं गया। फिर उसके बाद बेटी गई है, बेटी को भी मना किया लेकिन वो मानी ही नहीं, तो वो तो जा चुकी है। तो अभी मैं एक तरफ दूध रख दूँगी गर्म होने के लिए और फिर आलू जो भून के रखी थी, बनाई हूँ ना सैंडविच, वो आलू अपने लिए भी बचा रखी हूँ, बाबू के लिए और अपने लिए, क्योंकि husband तो खाएंगे नहीं, बस मैं और बाबू खाएंगे। और इधर एक साइड में मैं दाल चढ़ा दूँगी, फिर साथ साथ सैंडविच भी बना लूँगी, क्योंकि बाबू और हम दोनों लोग नाश्ता कर लेंगे। बना के रख देती हूँ, अभी थोड़ी देर में कर लेंगे, दस पंद्रह मिनट में। और इधर ना मैं दाल पैक कर रही हूँ। दाल में हल्दी, नमक और एक चम्मच ज़रूर डालती हूँ। उससे क्या होता है ना कि सीटी लगाओ ना तो दाल बाहर नहीं निकलता है। मैं हमेशा ऐसे ही दाल बनाती हूँ, आप चाहें तो आप भी इस टिप्स को ट्राई कर सकते हो, बहुत ही अच्छा है। दाल ऊपर ढक्कन नहीं गंदा होता है इस तरीके से बनाएंगे तो। मैं ऐसे ही बनाती हूँ। तो इधर मैं सैंडविच बना लूँगी, फिर उसके बाद बाबू को दे दूँगी, फिर अपने भी नाश्ता कर लूँगी, फिर बाकी का खाना बनाना शुरू करूँगी नाश्ता करने के बाद। सैंडविच ऐसा नाश्ता है जो कि मेरा ऑल टाइम फेवरेट है, मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, पता नहीं क्यों बहुत टेस्टी लगता है। और मैं बीच बीच में बनाती भी रहती हूँ, बच्चे लोग के लिए बनाती हूँ ना तो मैं खुद भी अपने लिए भी एक दो पीस रख लेती हूँ। husband तो नहीं खाते हैं तो मैं अपने लिए ही बना के रख लेती हूँ कि मैं भी खाती हूँ फिर बाद में चाय के साथ। और इधर मैं सेक लूँगी सैंडविच को। और husband आ गए हैं किचन में, कुछ कुछ बातें कर रहे हैं तो उनकी बातें सुन रही हूँ। देखिए सो के उठ के किचन में सीधे आए हैं और उनके शर्ट का कॉलर देखिए, मैं भी नहीं ध्यान दी ना उन्होंने ध्यान दिया। अभी मैं वॉइस ओवर करते समय देख रही हूँ कि कैसे कॉलर हो रखा है, मैं उनके तरफ देखी ही नहीं। और ये ना कुछ ऑफिस की बातें कर रहे थे मेरे से, किसी का कुछ बता रहे थे, नहीं ऑफिस का नहीं, नीचे वाले भैया हैं हमारे पड़ोसी, उनके बारे में बात कर रहे थे, क्योंकि वो ना उनकी वाइफ एडमिट है वेदांता गुड़गांव में, वेदांता हॉस्पिटल है, बहुत लोग जानते भी होंगे, बहुत लोग नहीं भी जानते होंगे। तो उस उस हॉस्पिटल में वो एडमिट है, उनका थोड़ा सा सीरियस हो गया था, तो यहाँ से फ़्लाइट आई, लेके गई उनको।
फ़्लाइट से गए, हॉस्पिटल की तरफ़ से फ़्लाइट चलती होगी तो वही लेकिन आए थे तो उसी के बारे में बता रहे हैं कि सब लोग बातें कर रहे हैं कि पहले से भी अच्छे हैं। और मैंने भी फ़ोन किया था तो मैं भी उनका हाल चाल ली, उनसे तो बात नहीं हुई, भैया से बात हुई, उनके husband से। तो आईसीयू में है अभी तो वो, लेकिन पहले से बेटर हैं अभी। और अभी ऐसा सिचुएशन हो गया है फ्रेंड कि हर घर में लोग बीमार हो रहे हैं, हर घर में। इतना डर लग रहा है सुन सुन के सबका ना कि पूछिए मत। अभी हम सारे लोग खुद ही तबीयत ख़राब था, मेरा भी सर्दी, जुकाम, बुखार कई दिनों तक परेशान रहे। फिर बच्चे लोग का भी ऐसा कोई घर नहीं होगा जिस घर में एक दो पेशेंट ना मिले आपको इस सीज़न में, इस मौसम में ऐसा हो रखा है। तो उन्हीं के बारे में बात कर रहे थे सुबह सुबह कि अभी ये सब लोग बातें कर रहे हैं कि पहले से सुधार है अभी। तो मैं वही बोली कि भगवान करे कि अच्छा हो जाए, माता रानी सब कुछ ठीक कर दे, क्योंकि उनके दो बच्चे हैं। तो भी उनकी बुआ आई, उनको ले गई। वो नोएडा में रहती हैं तो आई, बच्चे लोग को लेके गई अपने घर की, कौन देखेगा यहाँ? दो दो बच्चों को, छोटी हैं बच्चियाँ उनकी, बहुत बड़े नहीं हैं अभी। तो मैं कहाँ की बात कहाँ ले गई। तो अभी <coughs> वही फ्रेंड के वो अभी ठीक हैं पहले से। और इधर मैं बना रही हूँ चाय। और देखिए बेटा भी ब्रश व्रश कर लिया है तो वही आया देखने के लिए कि सैंडविच बन गया कि नहीं तो मैं उसको एक पीस दे दूँगी, एक पीस अपने खाऊँगी। और क्योंकि बड़ा बड़ा ब्रेड है ना तो एक पीस तो बहुत है नाश्ता के लिए। तो चाय मैं बाबू के लिए भी बना रही हूँ, अपने लिए भी बना रही हूँ और उसको सॉस के साथ दूँगी और अपने मैं चाय और सैंडविच के साथ खाऊँगी, सैंडविच को चाय के साथ। और इधर मैं चावल भी पैक करके रख दी हूँ कि दूध गर्म हो जाएगा, फिर उसके बाद चावल चढ़ा दूँगी लगे हाथ। ऐसे ही सुबह सुबह का मेरा काम होता रहता है। और देखिए मैं सैंडविच लेके जा रही हूँ अब दूसरे कमरे में, इसी कमरे में रखी हूँ, बाहर वाले कमरे में, ये बाहर वाला रूम है हमारा। जैसे घर से घर में एंट्री करेंगे ना तो ये रूम है, सबसे पहले यही वाला रूम है। तो husband सोए हुए थे, मैं बोली ना कि हटिए मुझे चादर बिछाना, हट ही नहीं रहे थे, तो मैं उनको ज़बरदस्ती उठा दी कि हटिए मुझे लेट हो रहा है, मुझे चादर चेंज करना है, तब जाके हटे। और इधर मच्छरदानी मेरे से खुल ही नहीं रहा था, तो मैंने उनको बोला कि खोल दीजिए दो एक साइड का, बाकी तो मैं खोल दी थी पर एक साइड का नहीं खोल रहा था, गांठ लगा दिए थे पता नहीं कैसे, तो वही खोल रहे हैं। और एक फोल्डिंग पर का चादर मैंने बदल दिया, तो मैं बाबू को बोली हूँ कि बाबू इस पर बैठ के तुम नाश्ता करो और बाकी बेड पर का भी चादर मैं बदल देती हूँ, क्योंकि दो तीन दिन में एक बार ये बदल ही देती हूँ। देखिए जैसे कि देख ही रहे हैं बाबू नाश्ता कर रहा है तो सॉस लिया है तो कुछ ना कुछ उसमें हाथ पोंछ लेगा या गिरा देगा, तो इसी तरीके से बस दो तीन दिन से ज़्यादा कुछ कुछ गिराते रहते हैं, तो दो तीन दिन से ज़्यादा चादर इस कमरे का चलता भी नहीं है। और बाबू को मैं बीच में क्यों कि किनारे इतना बैठे हो गिर जाओगे, मुझे डर लगता है, मैं बच्चे लोग को बोलती हूँ कि बीच में बैठा करो। और ये देखिए बेटी का क्लिप है ना, बेड पर ही निकाल के सो जाती है, तो वही मुझे मिला चादर चेंज करते समय, तो मैं बाल में लगा ली कि इधर उधर रखूँगी उससे अच्छा बाल में ही लगा लेती हूँ। फिर इधर इस पर का भी चादर चेंज कर दूँगी, बाकी तकिया वगैरह का कवर तो अभी चेंज ही की थी, तकिया तो उतना जल्दी नहीं गंदा होता है तो इसलिए उसको बाद में करूँगी, अभी इतना जल्दी नहीं करूँगी। ले जाके दूसरे कमरे में रख दूँगी बेडरूम में अटैची के ऊपर। ऐसे ही मेरा काम सुबह सुबह का होता है फ्रेंड। आप लोग बताना आप लोग कैसे करते हो। ये सुबह का काम है और मेरी देखिए थोड़ी वैसे तबीयत भी ठीक नहीं है, थोड़ी सी, बहुत ज़्यादा नहीं, अभी अच्छी हो गई हूँ, पहले से तो बहुत अच्छी हो गई हूँ, लेकिन थोड़ी थोड़ी ना खांसी भी हो ही रही है मुझे, खांसी वाला दवा ले रही हूँ, लेकिन ऐसे ही मैं पूरे एनर्जी के साथ अपना काम करती हूँ कि अगर मैं मन में सोच लेती हूँ, सुबह सो के उठती हूँ ना, तभी मैं सोच लेती हूँ कि मुझे इतने बजे तक काम करके फ्री हो जाना है, दस बजे तक जैसा काम रहता है वैसा सोच लेती हूँ कि दस बजे मुझे फ्री हो जाना है, या तो काम ज़्यादा रहता है तो मन में सोचती हूँ कि चलो आज ग्यारह बजे तक तो मुझे फ्री हो ही जाना है, तो मैं टाइम भी देखती रहती हूँ और अपना काम भी करती हूँ, तो उससे क्या होता है ना कि फटाफट से काम हो जाता है। आप भी एक बार ऐसे करना, मैं हमेशा करती हूँ ऐसे, कभी-कभी लेट भी हो जाती हूँ टाइम से, ऐसा नहीं है कि एकदम टाइम पे ही कर लेती हूँ, लेकिन कभी-कभी लेट भी हो जाती हूँ, लेकिन कोशिश करती हूँ कि उस टाइम पे कर ही लूँ, तो उससे क्या होता है ना कि एक अपने मन में सोच के रखती हूँ तो जल्दी से हो जाता है। और <clears throat> फिर बाबू को नहलाई हूँ, उसका कपड़ा उपड़ा पहना ली हूँ, तो ये थोड़े से बर्तन है तो इसको मैं धो लूँगी, फिर उसके बाद मैं भी नहाऊँगी क्योंकि मेरा सारा काम हो चुका है। मैंने झाड़ू पोछा कर लिया, खाना भी बना लिया और बर्तन धुलना है तो ये बर्तन धो लूँगी। फिर उसके बाद उसके बाद ना बाबू को मैं खाना खिलाऊँगी क्योंकि वो नाश्ता तो कर लिया है लेकिन उसका खाना खाना अभी बाकी है, और फिर मैं भी खाना खाऊँगी। ऐसे ही मेरा काम होता रहता है फ्रेंड। अगर आप लोगों को मेरा ब्लॉग पसंद आता हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा फ्रेंड। ये देखिए थोड़े से ही बर्तन है तो मैं इसको भी धो लूँगी। आज छुट्टी है husband की, सैटरडे और संडे दो दिन की उनकी छुट्टी रहती है, तो वो भी घर में ही हैं, वो अपना खा पी लिए हैं क्योंकि वो नाश्ता नहीं करते हैं ना, सिर्फ खाना खाते हैं। तो मैं नहा वाली हूँ, तो आज कपड़े बहुत ज़्यादा थे तो मैं मशीन लगा के कपड़े धोई हूँ और मैं ड्रायर भी कर चुकी हूँ। ड्रायर करने के बाद अब इसको सारे कपड़े को निकाल के फैला दूँगी। और मैं आज पहन रखी हूँ साड़ी, आज मेरा मन कर रहा था साड़ी पहनने का, भी मौसम भी अच्छा हो रखा है ना, तो इसीलिए मैं साड़ी डाल लेती हूँ कभी-कभी। जब मौसम अच्छा रहता है, मेरा मन करता है तो मैं पहन लेती हूँ और मुझे अच्छा भी लगता है। आ, काम वाम ज़्यादा रहता है तो नहीं पहनती हूँ, नहीं तो वैसे पहन ही लेती हूँ। वैसे भी देखिए काम तो है ही, आ, पूरा काम कर ली हूँ। फिर उसके बाद मैं नहा के फिर साड़ी पहन ली हूँ और इस कपड़े को सारे को मैं फैला दूँगी बालकनी में। बहुत ज़्यादा कपड़ा आज हो गया क्योंकि जिस दिन चादर वादर बदलती हूँ ना, चादर रहता है दोनों कमरे का, तो उस दिन कपड़े ज़्यादा हो जाते हैं और छुट्टी रहता है तो भी ज़्यादा हो जाता है क्योंकि ड्रेस वगैरह भी होते हैं बच्चे लोग का। तो कपड़ा थोड़ा सा ज़्यादा हो ही जाता है छुट्टी वाले दिन। और देखिए, मेरे बालकनी से देखिए फ्रेंड कितना खूबसूरत लगता है व्यू ना। मुझे तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। आप कमेंट करके ना बता सकते हो कि आप लोगों को कैसा लगा, लगता है मेरा बालकनी का व्यू। मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, हरियाली बहुत अच्छा लगता है। मुझे पेड़ पौधे सब मुझे बहुत पसंद है। ने मतलब नेचुरल चीज़ से पता नहीं क्यों मुझे बहुत ज़्यादा लगाव है। हाँ मुझे अच्छा लगता है।
तो फ्रेंड, मैं ब्लॉग का यहीं पे एंड करूँगी। अब मैं मिलूँगी कल एक नए ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट। अब मैं जा रही हूँ सिविल लाइन से। एक इनके फ्रेंड है ना, उनको बेटा हुआ तो उनके लिए एक ड्रेस लेना है। बच्चे को देखने जाऊँगी तो उसके लिए एक ड्रेस ले लूँगी और अपने बाबू के लिए स्वेटर लेना है और बेटी का घड़ी वगैरह ठीक करवाना है। ये सब काम है, सिविल लाइन्स में जा रहे हैं। अब मिलूँगी मैं कल एक नए ब्लॉग में, तब तक के लिए।
ब्लॉग का एंड करने के बाद भी फ्रेंड मैं एक छोटा सा ब्लॉग आप लोग के साथ शेयर कर दे रही हूँ। क्योंकि मैं ना उसके बाद सिविल लाइंस आ गई हूँ तो आ गए फिर एक शॉप पे। हमने ख़रीदारी अभी करना बाकी है। बेटी का घड़ी तो नहीं बन पाया, वो बोले कि अभी ये ना पट्टा उसका नया नहीं लगेगा, आपको नया घड़ी लेना पड़ेगा। तो टाइटन में गए थे तो भैया बोले कि अभी मत लीजिए, बाद में ले लीजिएगा, अभी स्टॉक ख़त्म हुए पड़े हैं, धनतेरस पे सारे बिक गए हैं। फिर उसके बाद हम चले आए वापस। फिर आके यहाँ पे एक शॉप है, सैनिक स्वीट हाउस, सिविल लाइंस में है। इतना अच्छा और इतना साफ़ सुथरा शॉप है ना कि देखिए मैं आप लोगों को दिखा भी रही हूँ। तो इधर husband और बेटी बेटा सब लोग खा रहे हैं डोसा और मुझे खाना था आलू दम। उसमें समोसा और आलू दम डाल के देते हैं, इतना टेस्टी लगता है फ्रेंड कि पूछिए मत, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, मेरा फेवरेट है। फिर उसके बाद खाने पीने के बाद हम आ गए साईं बाबा के मंदिर। husband बोले कि चलो आए ही हैं सिविल लाइंस में, तो रास्ते में है साईं बाबा का मंदिर, तो दर्शन भी कर लेते हैं। तो आ गए इधर साईं बाबा के मंदिर, देखिए कितना अच्छा डेकोरेशन हो रखा है। फिर हम लोग वहाँ से दर्शन करने के बाद निकल लिए घर के लिए। ये रात भी हो चुकी है काफ़ी, मैं बोलूँ तो नौ बजे के लगभग का टाइम हो रहा है। अभी हम जा रहे हैं घर। ये रास्ते का व्यू है। और फ्रेंड अगर आप लोगों को मेरा ब्लॉग पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा फ्रेंड। चलिए फिर बाय बाय, गुड नाइट।